एक सुन्दर गाउं में एक सास ससुर जोडा, राजेश और सरिता, अपनी नई बहु, काव्या के साथ आगमन करते हैं। काव्या, एक समर्पित और समझदार बहु, नए परिवार से मिलती है और सास ससुर के साथ एक नई शुरुवात करती है। सरिता, सास, जो एक दूर दर्शी महिला है, बहु को अपनी दुनिया में स्वागत करती है और उसे परिवार के मूल्यों से परिचित कराती है। राजेश, ससुर और सरिता के साथ काव्या ने अपने प्रेम का इजहार किया, जिसने सभी को चर्चा में डाला। जीवन की दास्तान में सास, ससुर और बहु मिलकर समस्याओं का सामना करते हैं, लेकिन साथ में हर कदम पर समाधान ढूंडते हैं। काव्या ने सास, ससुर के साथ अद्वितिय रिष्टा बनाया, जो प्रेम, समर्पन और समझ की भावना से भरा हुआ है। कहानी का सीख यह कहानी सिखाती है कि परिवार में साथिता, समर्पन और समझ से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है। और एक साथी और सहायक परिवार कैसे बनता है। इस खास गाउं में सास, ससुर और बहू की त्रिमूर्ती ने एक प्यार भरा और सफल परिवार का संगीत बनाया, जो हमेशा तक बचता रहेगा